Effects of 1111 portal on each zodiac sign. आप चेक करिए आपके अपने जो भी आपकी राशि है और आपकी डिवाइन मैस्कुलिन की जो राशि है, उस अकॉर्डिंग आप दोनों की जो 1111 PORTAL की एनर्जी है, आप दोनों को क्या कुछ आपके लिए ब्लेसिंग्स अब्यूंडेंस देके जाएगा। ASCENSION चैनल में मैं रूपाली आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सभी 12 राशियाँ पर 1111 PORTAL का क्या इफेक्ट रहेगा ये आप अपनी सन साइन, मून साइन या sun and moon rising sign के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है, तो बने रहिए पूरे वीडियो में। जो भी आपकी रा-, राशि है वो मैं टाइम स्टैम्प पे मेंशन कर दूँगी वो टाइम। सबसे पहली राशि ZODIAC SIGN कालचक्र की सबसे पहली राशि है मेष, एरीज। जिन TWINFLAME की या आपकी या आपके डिवाइन मैस्कुलिन की अगर राशि मेष राशि है, ZODIAC SIGN एरीज, तो 1111 PORTAL 2024 offers you a chance to shine as a Mars. Your ruling planet Mars, positively bold step आप ले सकेंगे। अगर आप कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं तो ये टाइम बहुत ही अच्छा है। आप में कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अधिक रहेगा, पर दूसरों की भी सुने ताकि हार्मनी बनी रहे। डिवाइन मैस्कुलिन के साथ और दूसरों के साथ भी ऑनेस्ट कम्युनिकेट, कम्युनिकेशन करना अभी के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। ऑनेस्ट कम्युनिकेशन मीन्स जिसमें कुछ भी हिडन ना हो, कोई मैनिपुलेशन ना हो। थोड़ा सा हेल्थ का ध्यान रखिएगा। अपने लिए थोड़ा समय निकालकर थोड़ी देर सॉलिट्यूड में जरूर बैठें, रिलैक्स करें। It, it is that time that you need extra time for yourself. In that way you can rejuvenate your soul. बात करते हैं सेकेंड ZODIAC SIGN टॉरस, वृष राशि। वृष राशि के लिए 1111 PORTAL 2024 में आपको पेशेंस की बहुत अधिक जरूरत होगी। लॉन्ग टर्म प्लान या गोल अचीवमेंट के लिए अभी पेशेंस बनाए रखना जरूरी है। वो काम करें जो आपको और आपके सोल को खुशी दे। जल्दीबाजी में कोई भी काम, कोई भी डिसीजन मत लीजिएगा। You might feel urge to rush. आप अपने नेचर के अकॉर्डिंग काम करें, सोच समझ कर काम करें, फैसले लें।
सोच समझकर, क्योंकि ये आपका नेचर है, बहुत ही सोच समझकर फैसले लेना, काम करना। तो रश में ना रहें, हड़बड़ी में, जल्दीबाजी में ना रहें। डिवाइन मैस्कुलिन के साथ और बाकी लोगों के साथ भी मीनिंगफुल कन्वर्सेशन करिएगा। बेकार की घुमा फिरा कर या डबल मीनिंग वाली बातों से बचना अच्छा रहेगा। प्रैक्टिकल अप्रोच रखें, सेल्फ केयर पर ध्यान दें। ZODIAC SIGN number 3 Gemini, मिथुन राशि, 1111 PORTAL 2024। कम्युनिकेशन पर बहुत ध्यान दीजिए अभी। Communication is your strongest asset. Mercury आपकी रूलिंग प्लैनेट है जो अभी फेवरेबल पोजीशन में भी है। अपने थॉट्स को क्लैरिटी के साथ बोलें। नेगोशिएशन, डिस्कशन के लिए समय बहुत ही अच्छा है। ये डिस्कशन या नेगोशिएशन किसी भी एरिया में हो सकता है, करियर, रिलेशनशिप, पर्सनल गोल या पर्सनल लाइफ सिचुएशंस में भी। न्यू आइडियाज, न्यू अपॉर्चुनिटी के लिए एकदम रेडी रहें। बहुत पुराने फ्रेंड या किसी पुराने रिलेशन में से कोई अचानक आपसे कनेक्ट करना चाहेगा। Keep an open mind, positive रहिए ताकि आपके काम भी पॉजिटिव हों। दूसरों की ज़्यादा सुने। हमेशा याद रखें, हमारे पास कान दो है और मुंह एक। So we all practice to be a good listener. Okay, zodiac number 4 Cancer, कर्क राशि, 11/11/2024 का जो PORTAL है कर्क राशि के emotional and home related matter पर फोकस करेगा। आप अब तक लोगों के लिए सेंसिटिव हुआ करते थे, अब से लोग आपके लिए सेंसिटिव हुआ करेंगे, आपके अपने डिवाइन मैस्कुलिन के साथ और दूसरे लोगों के साथ भी आपकी बातों का असर पड़ेगा। जिस काम में, प्रोजेक्ट में अब तक थोड़ा ज्यादा टाइम लगता था, वो मेटेरियलाइज होने में अब कम समय लगेगा। मेंटल पीस बनाए रखिएगा। कोई क्लोज फ्रेंड या बेस्ट फ्रेंड आपके लाइफ में जर्नी, आपकी life journey and twinflame journey में हेल्प, हेल्पिंग हैंड बन के आने वाला है। You may have heartfelt discussion with your divine counterpart. जैसा आपका नेचर है, नर्चरिंग, केयरिंग, अंडरस्टैंडिंग, ऐसा ही बने रहिए दूसरे लोगों के साथ। सॉफ्ट बिहेवियर करना ठीक रहेगा। ऐसे ही आप बने रहें जो आपका नेचर है, ये आपके फेवर में रहेगा। ZODIAC SIGN number 5 Leo, सिंह राशि, 11/11 PORTAL 2024 सिंह राशि के लिए ग्रोथ अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहा है। रिलेशनशिप, करियर, जॉब, फाइनेंस सब में कॉन्फिडेंट तो आप हैं ही, ये आपका नेचर है। स्पॉटलाइट में भी रहेंगे आप, लोगों के बीच आपकी साख क्रेडिट बनी रहेगी। Your ambitions, ambitious nature could lead to rewarding opportunity. Divine masculine के साथ और दूसरे लोगों के साथ भी जब डील करें या बात करें तो बैलेंस बनाकर रखना जरूरी है। कोई अच्छा सरप्राइज आपको मिल सकता है इस दौरान, some pleasant surprise. ZODIAC SIGN number 6 Virgo, कन्या राशि, 1111 PORTAL 2024 आपके लिए बैलेंस अलाइनमेंट लेकर आ रहा है। जो आपका नेचर है, परफेक्शन हर चीज में मेंटेन करके रखना, वो आपका जो नेचर है वो नेचर और ज्यादा हाइटेंड होगा। थोड़े कॉशियस रहने की भी जरूरत है उन लोगों से, उन सिचुएशन से जो आपका भला नहीं चाहते। Be patient with loved ones, critical होने से बचें, अंडरस्टैंडिंग नेचर को अपनाएँ। लंबे समय से चली आ रही कोई प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल सकता है 1111 PORTAL में। Organised thoughts and strategic plans will lead your journey towards the reunion. ZODIAC SIGN number 7 Libra, तुला राशि। जिस बैलेंस एंड हार्मनी के लिए आपने इतनी कोशिश की, चाहे वो ट्विन फ्लेम जर्नी में, किसी दूसरे रिलेशनशिप में या फिर फ्रेंड या फैमिली में, ये अब आपको मिलने वाला है। फैमिली मैटर में फेयर डिसीजन की जरूरत होगी। आपके वजह से किसी का नुकसान हो, ये आप ऐसा मत होने दीजिएगा। Ensure everyone feels heard and valued. God को ग्रेटिट्यूड पे करना ना भूलें। ZODIAC SIGN number 8 Scorpio, वृश्चिक राशि आपके लिए 1111 PORTAL twinflame journey में री-, रिन्यूअल लेकर आ रहा है। इस रिन्यूअल से मेरा मतलब रियूनियन और रिकंसिलेशन दोनों ही है। जिस भी स्टेज पर आपकी जर्नी थी, अब वो एकदम नए सिरे से आगे की ओर बढ़ेगी। न्यू बिगिनिंग के पूरे चांसेस हैं। सेंसिटिव कन्वर्सेशंस करते समय पूरी तरह से अपने इंट्यूशंस की सुने। आपके जर्नी में अब मीनिंग क्लोजर का टाइम है, मीनिंगफुल क्लोजर का टाइम आ गया है। Embrace your transformation and strong your bond with your divine and your divine counterpart.
ZODIAC SIGN number 9 Sagittarius धनु राशि आपके लिए 1111 PORTAL न्यू एडवेंचर लेकर आ रहा है। किसी ट्रिप या किसी कल्चर या रिट्रीट आपके लिए लेकर आएगा। आपके जर्नी की ओर आगे जाने के लिए डिवाइनल प्लान, ये डिवाइनल प्लान के तहत ही होगा, डिवाइनल प्लान के अकॉर्डिंग ही होगा कि आप किसी रिट्रीट या किसी कल्चरल फंक्शन प्रोग्राम या किसी एडवेंचर में आप जाएँगे और उस रिलेटेड वहाँ से शुरू होगी आपके जर्नी का सफर फास्ट फॉरवर्ड मूवमेंट में। ये बिल्कुल अचानक से होगा। ओवर कमिटमेंट से बचें इस दौरान, ना ही अभी किसी से उम्मीद करें। सब कुछ डिवाइन टाइम पर होगा। डिवाइन मैस्कुलिन के साथ अपने इंटेंशंस को क्लियर रखें, नहीं तो मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है। So careful planning will pay off. आपके ZODIAC SIGN के रूलिंग प्लैनेट है जुपिटर, और जिसमें जो कि इस अभी प्लैनेट वीनस के साथ अलाइंड हैं, इसलिए रोमांस या रोमांटिक नेचर हाईलाइटेड रहेगा, पर फिर भी किसी भी चीज के अति से बचें। टेंथ नंबर की ZODIAC SIGN है कैप्रिकॉन, मकर राशि, 1111 PORTAL 2024। मकर राशि वालों के लिए ट्विन फ्लेम जर्नी में कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस लेकर आ रहा है। अब तक जो सिचुएशंस, जो स्टेज आपके जर्नी में थे, उससे अलग, उससे अलग कुछ सिचुएशंस आपके सामने अब आएँगे। मींस अगर अब तक आप लॉन्ग डिस्टेंस में थे तो कुछ ऐसा होगा जिससे आप और आपके डिवाइन मैस्कुलिन सेम सिटी या सेम प्लेस या सेम, अ, जॉब रिलेटेड एरिया या सेम कंट्री में भी आप आ सकते हैं। अगर अभी तक कोई कार्मिक रिलेशनशिप में आपके डिवाइन मैस्कुलिन थे तो बाहर आ जाएँगे, पर सिचुएशन अलग मैंने कहा, मतलब ये भी उसके बाद हो सकता है कि अभी कुछ नया चैलेंज या सिचुएशन सामने आ जाए। जैसे अब कुछ टाइम तक आपके डिवाइन मैस्कुलिन जो कार्मिक रिलेशनशिप से निकलेंगे वो किसी फर्दर रिलेशनशिप में अभी नहीं जाना चाहेंगे, या फैमिली प्रेशर कुछ ऐसा होगा जिससे वो आगे क्या करना है समझ में नहीं उन्हें आएगा। ओवरऑल कुछ चैलेंजिंग सिचुएशन सॉल्व तो आपको सॉल्व करना ही होगा, और ये सॉल्व आप और आपके डिवाइन मैस्कुलिन की तरफ से भी सॉल्यूशंस जो है वो आपको डिवाइन की तरफ से मिलेगा।
लेकिन सोल्यूशन ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ये जो सिचुएशंस है वो आगे की ओर जर्नी आपकी बढ़ेगी। अब चाहे एक जगह आप आ जाएँ तो भी कुछ ऐसे सिचुएशंस होंगे जो कि थोड़ा सा सिचुएशंस को चैलेंजिंग बनाएगा, पर सोल्यूशन के साथ, चैलेंजेस सोल्यूशन के साथ आपको मिलेंगे। और चाहे कार्मिक रिलीज हो रहा है आपके डिवाइन मैस्कुलिन के लाइफ से, फिर भी उनका जो मन है अभी वो आपके साथ आने के लिए नहीं रेडी होगा। So in relationship, remember, always remember, listening is more powerful than speaking. किसी फ्रेंड या किसी फैमिली या मेंटर का साथ अभी आपके जर्नी को आगे की ओर बहुत जल्द ले जा सकता है। ZODIAC SIGN नंबर 11 एक्वेरियस कुंभ राशि के लिए 11 11 PORTAL 2024 आपके सोल को फिर से उसी प्योरिटी की ओर ले जाएगा जिसके लिए आप अब तक कोशिश में लगे थे। ये परफेक्ट टाइम है इनिशिएट करने के लिए। ये इनिशिएट कम्युनिकेशन, कॉन्टैक्ट या न्यू जॉब, न्यू प्रोजेक्ट में भी आप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टाइम है। टाइम तो खैर सभी 12 राशियों के लिए अच्छी है, लेकिन जो प्रेफरेबली जो कुछ आपके लिए राशिगत जो भी कुछ है वो मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। फ्लेक्सिबिलिटी की ज़रूरत होगी अभी, दूसरों के व्यू पॉइंट को भी समझने की ज़रूरत होगी अभी। रोमांटिक बैलेंस में जो आपकी आपका जो रोमांटिक साइड है, romantic side and of course passion को बैलेंस में रखें, नहीं तो चीज़ें खराब हो सकती हैं। ओवर रोमांटिक या ओवर पैशनेट होने से बचें। Last but not the least, Pisces mean राशि, हीलिंग पर ध्यान दीजिए। इनर वर्क ही आपके ये इस जर्नी को, ट्विन फ्लेम जर्नी को कंप्लीट करवा सकता है। सेल्फ रिफ्लेक्शन पर ध्यान दीजिए, अपनी कमियों को, गलतियों को नज़रअंदाज ना करें। आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करेगी पर्सनल रिलेशनशिप को कैसे संभालना है, कैसे संजोना है। आपकी लाइफ में फ्री फ्लो अबंडेंस आने वाला है। ट्विन फ्लेम जर्नी में फ्री फ्लो मूवमेंट के लिए स्पिरिचुअलिटी को समझना जरूरी है। इमोशंस को ठीक से एक्सप्रेस करना सीखिए, जहां जितनी जरूरत हो उतना। आप देखिए, जब आप सॉलिट्यूड में बैठते हैं तो कहाँ जा रहा है आपका माइंड, क्या कहना चाहता है आपसे। ये आपको वहां पे जाके सॉलिट्यूड प्लेस में, जहां आप बिल्कुल अकेले तन्हा हों, कुछ टाइम, 10 मिनट, 15 मिनट, 1 घंटा, जितना आपके पास आपको ठीक लगे, जितना आपके पास टाइम आप मैनेज कर सकते हैं, थोड़ी देर सॉलिट्यूड में जाके देखिए कि क्या कहना चाह रहा है आपका, आपका माइंड, आपका मन आपसे।
Surrender your control and allow things to be as they are. और उस ईश्वर को, उस डिवाइन को सरेंडर करिए और अलाउ कीजिए कि सभी चीज़ें फ्री फ्लोइंगली आपके लाइफ में हों। तो ये थी सभी बारह राशियों का twelve zodiac sign related overall eleven eleven portal 2024 कैसा रहेगा। और ये इलेवन इलेवन मतलब इलेवेंथ नवंबर के दिन ही नहीं, उसके आगे की ये एनर्जी रहेगी। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको क्या चेंजेस आप फील कर रहे हैं। और उसके बाद सबसे पहली बात यह है कि सबसे पहले ये देखिए कि आप ट्विन फ्लेम कंफर्मेशन, क्या आप ट्विन फ्लेम हैं। अगर आप सेल्फ कंफर्म्ड हैं, कंफर्म तो बहुत अच्छी बात है। पर्सनल सेशन के साथ ये कंफर्मेशन आपको मिल सकता है। अगर आप कंफर्म नहीं हो पा रहे तो इसके साथ ही साथ ही साथ पर्सनल सेशन, इनर वर्क या आपकी डिवाइन मैस्कुलिन की करंट एनर्जी या कहाँ आकर स्टक हो गई जर्नी या कोई भी dream interpretation related personal session या पर्सनल रीडिंग या कुछ अगर डिकोड करना हो अवेलेबल है। और मेरा नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। Thank you very much for listening to me. ओम नमः शिवाय।